आप लोग को जितना सेलेक्शन चैप्टर में रिजनिंग में जरुवत था उतना चीज जाने मैट्स के हिसाब से सेलेक्शन कॉम्बिनेशन और यह अरेंज्मेंट आपका पर्मुटेशन है दो बयक्ति है A और B दो कुर्सियां हैं और इन लोग को बैठाना है इस पर A अगर इधर की कुर्सी पर बैठेगा तो B यहाँ या A अगर दाहिने बैठेगा तो B बाया दो कंडिशन बनता अगर तीन मित्र आता ABC और इन्हें हम यह तीन कुर्सियां देते बैठने के लिए A अगर यहां बैठता तो B C A यहां बैठेगा तो C B B अगर पहली कुर्सी पर बैठेगा तो A C या C A C अगर पहली कुर्सी पर बैठा तो A B या B A इसके इसमें छे तरह से आप इसको अरेंज कर सकते थे छे तरीके से यहां सिर्फ दो तरीके से अगर चार मित्र होता और इनको मुझे चार सीट पर बैठाना होता यह अगर पहली कुरसी पर आया तो जो तीन मित्र बचेगा उसके लिए छे तरीका अभी आप सीखे तीन को बैठाने के लिए छे B अगर पहली कुरसी पर आता तो फिर 6 तरीका C पहली पर होता तो फिर 3 मित्र के लिए 6 तरीका D अगर पहली कुरसी पर होता तो फिर 3 सी के लिए 6 तरीका तो 6, 6, 6 चार बार होता ये 24 तरीके से होता अब इस केस में आपको अगर अब हम कहते कि पांच आदमी को बैठाओ और ये पांच सीट लगा देते तो यह ऐसे करके लिखने जाएंगे तो बहुत समय लगेगा देखे कितना सिंपल मिथड है इसमें जब दो व्यक्ति था तो दो लिखेंगे एक गुना करेंगे बराबर दो हो गया जब तीन है तो तीन लिखा और एक एक तक लगातार गुना कर दिया ये छे हो गया जब चार है तो चार लिखे ये तीन आया फिर दो आया और फिर एक चार लिखकर लगातार एक तक गुना किया चारती अबाराबर दोना 24 ये हो गया अब सोचिए जब पांच होता तो पांच गुना चार गुना थीन गुना दो गुना एक पांच चुक्श प्ज तिया साट गुना एकसो बीस 120 तरीके से आप बैठाते हैं किसी नमबर को लिखकर लगातार उसे एक तक गुना करते हैं उस चीज को फैक्टोरियल कहते हैं जैसे ये कहलाएगा फैक्टोरियल 5 इसे आप या तो ऐसे या इस तरह से लिख सकते हैं इस ढ़ Stretch से लिख सकते हैं जैसे ये था आपका फैक्टॉरियल 3 तीन गुना दो गुना एक पराबर 6 ऐसे लिखाता ये आपका था फैक्टॉरियल 4 चार गुना तीन गुना दो गुना एक ये 24 इस तरह से था क्यों हम लोग करते हैं ऐसा काम देख लीजी एक रिजन क्यों ऐसा कर लेते हैं सूचिए पांच सीट है इस सीट के लिए आपका A, B, C, D, E पांचों में से कोई भी इलिजिबल है ये कहलाता 5C1 पांच में कोई एक आ जाओ माल लिजे यहां C बैठ गया ठीक है C बैठ गया यहां तो इस सीट के लिए 4 बचेगा 4C1 माल लो यहां E बैठ गया तो इस सीट के लिए 3 बचेगा 3C1 A यहां बैठ गया यहां 2 ही बच गया माल लो B यहां बैठ गया सिर्फ D बच गया तो हर एक सीट पर हम एक एक आदमी को चुनते गए और जिस समय चुनने के लिए आए उस समय टोटल कितना था तो 5 यहां टोटल 4 आप यह सेलेक्शन में सीख चुके और जब तक हम सारा सेलेक्शन करेंगे नहीं मेरा इवेंट पूरा होका नहीं बोले 5C1 का रिजल्ट 5 यह 4 यह 3 यह 2 और यह 1 यही तो है फैक्टोरियल 5 तो यह आपका बेसिक चीज है पहला कि हम लोग इस तरह से किसी चीज को अगर अरेंज करना चाहें तो ऐसे करते हुए हम अरेंज कर सकते हैं लिख ली चीगा ऐसे ही छुटा-छुटा कुछ कॉंसेप्ट है यह पहला कॉंसेप्ट था ऐसे ही कुछ चुटा-चुटा कॉंसेप्ट है जो अरेंजमेंट में आपको सीखना है जानना है फ्लावर छे अक्षर है इन से छे अक्षरों का कितना करम संबब है वही छे अक्षर हम यूज करेंगे तो फैक्टोरियल सिक्स होता छे पांच चार तीन दो एक यह साथ सौ बीस होता यह कुछन वन का अनसर था कुछन टू देखिए एक दुकानदार छे बिन प्रकार का वस्तू बेजता है और प्रतेक दिन वह सभी छे बस्तूओं का नया करम बनाता है किस दिन का करम नया नहीं होगा सोचिए अगर छे बस्तूओं का करम बनाएगा तो टोटल उनका सीक्वेंस जो बनेगा वो साथ सौबीस तरीके का हुका यानि वो साथ सौबीस नया नया करम बना सकता था लेकिन साथ सौबीस में दिन साथ सौबीस में दिन उसका करम निष्ठित रूप से पुराने करम के समान नहीं रहेगा चार मित्र PQRS स्टूडियो में ग्रुप फोटो के लिए जाते हैं तो टेक फोटो में चारो मित्र है अब सुची इसका मतलब है न ये PQRS PQSR ऐसे करते हुए बदलते गया ये लोग PRSQ SRPQ ऐसे सीक्मेंस बदलते चला गया प्रतीक फोटो में चारो मित्र उपस्तित हैं पर अन्तून का करम समान नहीं है यदि एक फोटो के लिए 20 रुपया लगता है तो अधिक सधिक कितना रुपया फोटोग्राफर उनसे ले सकता है तो बले चार आदमी अगर होगा तो फैक्टोरियल फूर यानि उनका 24 तरह से करम बनेगा 25 करम निश्वित रिपीट हो जाएगा नया नहीं रहेगा तो 24 करम के लिए 24 फोटो मैक्सिमम ले सकता था 25 फोटो रिपीट हो जाता जबकि मेंशन करता है प्रत्ते एक फोटो में 4 मित्र है और उनका करम समान नहीं है तो 24 फोटो जाता और एक के लिए 20 रुपया लगता है फोटोग्राफर उनसे 480 रुपया लेता तो जो पहला कॉंसेप्ट आप सीखे देखे उसे इसी तरह का कोश्चन बनता है यह तरीका रहेगा आपका सॉल्व करने का करेंगे अब तीन वयक्ति है A, B और C इनको अरेंज करना था अभी आप सीखे छे तरह से आप अरेंज कर सकते थे अभी आप जब सीखे छे तरह से आप उनको उनका क्रम तयार कर सकते थे फैक्टोरियल थ्री तीन गुना दो गुना एक यह छे था अगर यही तीन मित्र A, B, C के जगा पर A, B, A होता तो पुले जहां जहां आप सी लिखा है ना वहाँ A लिख देना था पहला देखिए A, B, A दूसरे में A, A, B जहां सी है वहाँ A लिख दिया ना इसके जगा पर देखिए B, A, C तो B, A, A लिखा गया बी सी ए फिर ये सी के जगा ए लिग देंगे ये सी के जगा ए लिग देंगे और ये सी के जगा ए लिग देंगे तो यही चीज देखिए आपका छे तरीका है लेकिन यहाँ छे नहीं रहा ये अबी ए और ए बी ए तो सेम है डवल अबी और डवल अबी सिमिलर है और यह दोनों सिमिलर है तो यहाँ पर हम देखते हैं मात्र तीन तरीका हुआ कारण था कि A यहाँ पर रिपीटिड है ऐसे केस में जब हमने A, B, A को अरेंज करने की बात की तो तीन चीज़ का अरेंजमेंट फैक्टोरियल थ्री यह तीन है ना फैक्टोरियल थ्री लेकिन वराइटी आपके पास दो ही है दान दिजेगा यह तो यही वराइटी है डिवाइडेड बाई फैक्टोरियल टू वराइटी आपके पास यतना रहेगा इतना वैसे नहीं चलना है देखिए वराइटी के विस्टेस पर चलनेगे न तब और दूसरे वाले में दिक्कत होगी कैसे करेंगे काम वो देखेगा क्यों ऐसा करते हैं ए का frequency दो बार जबकि बी का frequency एक ही बार है तो जिसकी जितनी frequency होती है न उतना factorial यूज करते हैं उतना factorial यूज करते हैं तो factorial 3 का value 6 हो गया factorial 2 का value 2 गुना 1 यह रहा अंसर तीन तरीके से होता है अगर मान लिजीए आपको अरेंज इनको करना था ऐसे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ ये फैक्टोरियल नाइं पी का यूज है, तीन, एक चार बार है तो फैक्टोरियल फ़ोर पी के लिए क्यू का यूज तीन बार है factorial 3 Q के लिए R का यूज दो बार है देखिए into factorial 2 R के लिए अब इसको solve करने में जो समय लगता आप cancer हो गया 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ये factorial 9 है ये 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1 और ये 2, 1 तो 4, 3, 2, 1 आपका यहां से cancel कर दीजिए 3, 2, 6, cancel कर दीजिए ये 2, 4 बार गया ये ले जाएए गुना कर दीजिए 9, 7, 63, और पांचो के 20 63 गुना 2, 126 20 था एक 0 बैठा दिया तो 9 गुना 4, गुना 7, गुना 5 ये आपका हो गया 7, 35, गुना 4 140, 9, 126 तो जिसकी प्रिक्वेंसी जितनी बार हो उतना नीचे में फैक्टोरियल होता है एक बात और पहले देख दिए लेकिए वास्त्वा में होता क्या है बतलाएं जब मुझे 5 चीज को अरेंज करना था तो फैक्टोरियल 5 एक की प्रिक्वेंसी एक बी की भी एक, सी की भी एक डी की भी एक और ई की भी एक सब की प्रिक्वेंसी सिंगल है यहाँ पर अब सुचिए पैक्टोरियल 1 का वैल्यू 1 होगा 5 बार 1 भी गुना करेंगे तो 1 ही आएगा और किसी नमबर को 1 से डिवाइड करेंगे तो नमबर वही रह जाएगा इस कारण से हम लोग यह वाला काम नहीं करते हैं लेकिन वही पर जब फ्रिक्वेंसी बढ़ जाती है तीन बार आ गया, चार बार आ गया, दो बार हो गया तो फ्रिक्वेंसी बढ़ने पर हम उसे यूज करेंगे जिसकी फ्रिक्वेंसी जितनी बार उतना से ऐसे डिवाइड होगा यह आपका सिकंड कॉंसेप्ट है देख लीजिए पिर इस पर कुश्चन देखते हैं कुश्चन नमर चार एक, दो, तीन, चार, पांच, छे फैक्टोरियल सिक्स पी का यूज एक ही बार है ओ का यूज दो बार है पी का यूज एक ही बार है ओ का यूज दो बार है और टी का यूज भी दो बार है फैक्टोरियल सिक्स साथ सबीस दो गुना दो चार, एक सबस्सी है करनाटका एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ फैक्टोरियल नाइन के दो बार है एक, दो, तीन, चार बार ए है आर एंटी सिंगल है, यह नहीं यूज करेंगे फैक्टोरियल नाइन हो गया, नौ, आठ, साथ, छे, पांच, चार, तीन, दो, एक डिवाइड़ बाई, फैक्टोरियल टू और यह चार, तीन, दो, एक, चार, तीन, दो, एक से कैंसल करो और यह दो से तीन वार जाएगा, पांच, गुना तीन, पंद्रह, गुना साथ, एक सो पांच, और गुना बहत्तर, 7560, 7560, 7560, गनित की तीन पुस्तके हैं, और इतिहास की तीन समान पुस्तके हैं, इनको सजाने का कितना करम संभव होता, यह तीन और यह तीन है, तो फैक्टोरियल सिक्स, 720, छे गुना छे चर्थिस, यह बीस, चलिए, अब एक और कॉंसेप्ट सीखते हैं, आद्मी पाँच, सीट भी पाँच, तो फैक्टोरियल फाइव, 120 तरीके से, यह आप जान चुके, माल लिजे, आद्मी तीन है, और सीट पाँच है, यह नमबर अप परसंस आपके पास जादा है, साथ है, और सीट मात्र तीन है, तब कैसे काम करेंगे, इक्वल रहने पर तो सीधे पैक्टोरियल से काम कर लिया, कहते कि तीन कुरसियां हैं, हर एक कुरसी पर एक आदमी बैठेगा, और साथ व्यक्ती है, आप कितने तरह से बैठा सकते हो, तो यहाँ एक बात ध्यान दीजेगा, यह कुरसी पर आदमी का बैठना डिफिनिट, सीट कम है, इस पर आदमी का बैठना निश्शित, हम लोग एक चीज़ यहाँ सीखे, कि देखिए जब आप इस तरह से चलते हैं, तो 5C1, 4C1 करके भी सीखे थे, यही कॉंसेप्ट अभी काम कर देगा वहाँ, यही चीज़ काम करेगा, बोले इस सीट पर साथ में से कोई भी आ सकता है, इसमें क्या होगा, सेलेक्शन अरेज़्मेंट टिक अठे काम कर लेंगे आप, साथ में कोई एक 7C1, एक आदमी हट गया तो बच गया 6, मानलो C हट गया तो बच गया 6, इसके बाद मानलो F भी बैठ गया, अब बच गया 5, अब बाकी लोग नहीं बैठ पाएंगे, समाप्त, आंसर तयार, साथ गुना छे, गुना पांच, यानि अगर साथ वैक्ती हो और तीन ही सीट है, कितने प्रकार से आप उन्हें उन तीन सीट में बैठा सकते थी, तो आंसर होता 210 तरीके से, जो चीज़ कम होगा, वो सेलेक्ट करता है, यहाँ सीट चुनेगा आदमी को, आदमी नहीं सुनेगा सीट को, जैसे आज के डेट में क्या है, सीट कम है, वेकंसी कम है, कैंडिडेट्स जाता है, तो जब आपका ज्वाइनिंग लेटर आता है, तो लिखा रहता है, यानि पोस्ट आपको चुनता है, आप इस पद पर चैनित होते हैं, यानि पद ने आपको चैन किया है, आपने नहीं चुना है पद को, इसने जो चीज़ कम होगा, वो सेलेक्ट करेगा, यहाँ पर वैक्ती कम है, सीट पांच है, आदमी तीन है, यानि हर एक को सीट मिलना ही मिलना है, तो उस केस में आपका तीन है, अब सोचिए सीट तो आपके पास पांच है, अब ए आराम से आगा कहेगा, एक सीट मेरे लिए पांच जो खाली है, तो पांच में से कोई एक सीट रख लेगा उसे ये सीट अच्छा लगा बी की बारी होगी चार सीट बच गया कोई एक सीट उसको अच्छा लगा था ये रख लिया सी के लिए तीन सीट बच गया ये वाला उसको बढ़ियां लगा ये रख लिया बाकी seat खाली आंसर तयार 5C1 into 4C1 into 3C1 5-4-20-3-60 60 ways में आप ये चुन सकते थे तो जब आदमी कम seat जादा या आदमी जादा seat कम तो ये method आपका रहता है solve करने सुचिए आपके question में reasoning में इसी तरह से कहानी बना कर आएगा concept मालूम रहता है हम लोग अपने आप उसमें apply करेंगे अब देखिए जैसे ये question साथ पढ़ते तुरच जाता hostel में अच्छा 3 खाली कमरा है बना दिया 3 खाली कमरा 8 हावे तक पहुँच गया है 8 आदमी है ABCDEFGH साथ बचोगे इसमें से एक यहां आजाना 6 बच जाओगे इसमें से एक यहां आजाना हो गया बाकी पांच चले जाओ नहीं मिला तुमको next time आप ट्राइ करना 8 गुना 7 गुना 6 या 8 गुना 7 गुना 6 334 बन गया question 1 साथ नमबर तयार इसलिए इस तरह के question 1 गुना जो कहता है बस उतना ही काम करना है आपको question नमबर आठ देखिए hotel के तीन कमरों में चलिए hotel का पहला कमरा दूसरा कमरा दीसरा कमरा 9 बस्तर है 3 इंटू 3 मतलब 3 इसमे 3 इसमे 3 इसमे ये 3 इंटू 3 हो गया 3 यात्री ABC को एक एक बस्तर देना है किसी भी कमरा में एक से अधिक यात्री नहीं रहेगा चलो पहला यात्री जो भी रहा है ABC जिसको मन है माल लो इसको मन कर गया पहला यातरी इसको मन है जाने का देख लो जाकर तुम तुम को जो अच्छा लगे ले ले लिए ना उसके लिए नौ बिस्तर है तीन तीन छे तीन नौ नाइन सी वन ये नौ में से एक चुन लिया उसे ये वाला बिस्तर बढ़िया लगा था चुन लिया ये ये लेगा वो अब जब दूसरे यात्री की बारी आई तो उसके लिए आठ बिस्तर नहीं बचा उसके लिए मात्र छे बिस्तर बचा कारण है किसी भी कमरा में एक स्याधिक यात्री नहीं है इसमें C चला गया तो बाकी अब ये खाली जाएगा 2 या 3 हो जाएगा नहीं तो तो B के लिए 3 यहां 3 यहां उसे यह वाला बिस्तर अच्छा लगा तो यह भी मना हो गया देखें 3, 3, 6, 6, C, 1 एक के लिए 3 ही बिस्तर बच गया जो उसको अच्छा लगे यह तीन में से जो चुन लो तो 3, C, 1 तो कितने प्रकार से उन्हें बिस्तर प्राप्त होगा तो 3, 6, 9 3, 6, 18, 18, 9, 162 यह आंसर 162 18, 9, 162 तो यह आपका मेथड था देखें सॉल्ब करने का आज यह तक रखेंगे तीन कॉंसेप्ट सीखा है ऐसे ही चुटा चुटा आपका तीन चार और कॉंसेप्ट है कल सीखेगा तीन कॉंसेप्ट है